हेलो मेंबर्स, अब देखो हम लोग बात करने वाले हैं भाई कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से स्टॉक में इंपॉर्टेंट न्यूज है एंड काफी व्यूअर्स की क्वेरीज आ रही है। देखो वन बाय वन क्वेरीज जरूर कवर करेंगे, आ, काफी मोमेंटम आ रही है, ठीक है। लेकिन बात करना चाहूंगा, देखो आज दो वीडियो रखे हैं, नहीं देखा एक बार जाके देखिएगा स्टॉक मार्केट में मोमेंटम क्यों है। CG power, CDSL, power India, BSE, IRB stock कहां तक जा सकते हैं, कुछ सपोर्ट्स एंड लेवल्स बताने की कोशिश की है, एक बार जाके चेकआउट कर लीजिएगा। और हाँ, इंफोसिस विप्रो यहाँ पे एडीआर क्रैश हुआ है, ठीक है, तो अभी क्या हो सकता है, क्या वन डे, माफ कीजिएगा, कल मार्केट में गिरावट आएगी, फ्राइडे फॉल होगा, वो आपको अपडेट करने की कोशिश की, ठीक है। चलिए देखो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट में एक पॉज कैंडल तो बनी है, तो हो सकता है कल मार्केट गैप डाउन ओपन हो based on the global market news. हालांकि किसी ने पूछा था सर नेस्डेक तो पॉजिटिव है, ठीक है, नेस्डेक पॉजिटिव है, ठीक है, तो देखो भाई इंडियन मार्केट के लिए कुछ नेगेटिव न्यूज मार्केट से आई जाती है, ठीक है। एंड, uh, अगर सीरियस नोट पे पूछने जाए सर मिड कैप्स में क्या होगा, तो भाई थोड़ी रैली सस्टेन रह सकती है, ऐसा दिखाई अभी के लिए तो दे रहा है, ठीक है। और वैसे भी देखो मेरी बात पत्थर की लकीर तो है ही नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि मार्केट में अभी क्या हो सकता है। ओके, अब देखो एफआई की सेलिंग है, एफआई ने सेलिंग की है, कुछ मिड कैप्स में मुझे लगता है कि मिड कैप स्मॉल कैप में सेलिंग की है। तो देखो आप अगर कोई स्टॉक लिया है, ठीक है, तो स्टॉक स्पेसिफिक रहना, मार्केट में आपको स्टॉक स्पेसिफिक रहना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप डिफेंस सेक्टर में चले जाओ या रेलवे में चले जाओ, वहां पे शायद थोड़ा बहुत सपोर्ट दिखाई दे सकता है, क्लियर। तो आप स्टॉक स्पेसिफिक रहना आपके लिए बहुत काम आ सकता है। ई मुद्रा भागा था, त्रिवेणी टर्बाइन भागा है, तो वो स्टॉक भी आप जरूर रडार पे रख सकते हैं, उसमें भी कुछ मोमेंटम है, मुझे लगता है वहां पे और मोमेंटम हो सकती है, ठीक है। चलिए अब देखो BHARAT DYNAMICS अनाउंस किया है two ratio one split, stock split, साढ़े आठ का डिविडेंड दिया है, तो एक बार के लिए देख लेते हैं BHARAT DYNAMICS कहां पे है। देखो वैसे शॉर्ट एंड सिंपल में बताना चाहूंगा, स्टॉक को स्प्लिट की वजह से मत लेना, स्टॉक में ऑलरेडी प्रॉफिट बुकिंग आनी स्टार्ट हो चुकी है, स्टॉक एक रेजिस्टेंस फेस करा है, इसको अभी के लिए देखने की कोशिश मत करना, ठीक है, आप फंस सकते हैं, ठीक है। स्टॉक स्प्लिट या बोनस की वजह से लोगे आप फंस सकते हैं भाई, मुफ्त में कोई शेयर नहीं देगा, ठीक है, सब आपकी जान ही लेंगे, तो बेटर है थोड़ा वेट करो। ऐसा स्टॉक में स्प्लिट में आपको कुछ एंट्री वेंट्री करने का सोचिएगा मत, रिस्क हो सकता है, ठीक है, रिस्क हो सकता है। प्रेस्टीज एस्टेट प्रोजेक्ट, अब देखो जितने भी रियल एस्टेट के स्टॉक्स है, ठीक है, वो लोग कुछ ना कुछ करते रहते हैं, उनमें यहाँ पे बहुत ज्यादा मोमेंटम आती हुई दिखाई दी। अभी इन लोगों ने, अ, 62 एकर्स की लैंड एक्वायर की है, ठीक है, जिनका एक्विजिशन का कॉस्ट का प्राइस है six, uh, four point six eight billion rupees का, ठीक है। अब इस पे यहाँ पे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स बनाएंगे और उसको सेल करेंगे। ओके, अब देख लेते हैं यहाँ पे स्टॉक कहाँ पे है। हालांकि आज मैंने शोभा देखा था, देखो शोभा काफी अच्छी, अ, मोमेंटम की थी शोभा ने 12% की, ठीक है। एक टाइम पे शोभा आप देखो यहाँ पे कहाँ पे था, 400 पे था, कोई लेने के लिए रेडी नहीं था, आज शोभा 1400 पे, ठीक है, 400 का 1400 पे है। तो मेरा one of the hot favourite था शोभा, प्रेस्टीज मेरा one of the hot favourite है ये भी, ठीक है। स्टॉक कहाँ पे देख लो, ठीक है, एक परसेंट डाउन है। ये मैंने आपको बताया था जब ये स्टॉक बहुत नीचे था, 400 के आसपास था, ठीक है। तो स्टॉक आज तो यहाँ पे 1400 को हाई मारा है, लाइफ टाइम हाई। लेकिन देखो एक बार के लिए स्टॉक नीचे मिले 800 के आसपास तो जरूर दिखेगा। अभी रियल एस्टेट के स्टॉक को अभी देखना बेवकूफी हो जाएगी। देखो एक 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 बात आपको समझाना चाहूंगा, ध्यान से सुनेगा। कुछ स्टॉक्स होते हैं जब गिरावट आती है वो स्टॉक लाइफ में अच्छे रिटर्न देते हैं, लेकिन वो गिरावट में खरीदना चाहिए। जैसे कि बजाज फाइनेंस, रिलायंस, दूसरे अच्छे अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स होते हैं, इन्फोसिस, ठीक है, जो बॉटम पे आपको जरूर फोकस करना चाहिए। वैसे ही रियल एस्टेट का सेक्टर पूरा वैसा ही है। रियल एस्टेट सेक्टर के स्टॉक्स तेजी करते हैं तो काफी अच्छी करते हैं, लेकिन जब गिरते हैं काफी अच्छे गिरते हैं। तो गिरावट में आपको स्टॉक को रडार पे रखना है, ठीक है। और उसमें Godrej properties, Prestige estate and DLF जैसे स्टॉक को आपको रडार पे रखना है, ठीक है। ये तीन मस्किटियर्स है बहुत अच्छे वाले स्टॉक्स, ये तीनों तीन रडार पे रख सकते हैं। बाकी आपको कोई फेवरेट लगे वो भी जरूर देखिएगा। लेकिन हाँ, जितने भी रियल एस्टेट के स्टॉक्स है उसको बॉटम पे जरूर फोकस कीजिएगा। अभी नहीं है, बॉटम आएगा तब। टीसीएस यहाँ पे सात इयर्स के डील साइन की है ग्लोबल आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए। यहाँ पे देखो शॉर्ट एंड सिंपल में टीसीएस कंपनी ने जो डील साइन की इसकी वजह से इसको ज्यादा मोमेंटम नहीं आएगी, ये हल्का सा ये मरा पड़ा स्टॉक है। तो आप ये समझो बड़े प्लेयर्स अभी इसमें इंटरेस्टेड है नहीं, ठीक है। एफ आई डी आई अगर खरीदेंगे तो ये स्टॉक भागेगा, बाकी अभी कोई इंटरेस्टेड नहीं है। स्टॉक ब्रेकआउट कर रहा है लेकिन बहुत स्लो है, ठीक है, बहुत मरा हुआ स्टॉक है, इससे अच्छा तो एफडी रिटर्न दे देता है, ठीक है। तो अगर पूछे सर कैसा स्टॉक है तो मैं बोलूंगा डेफिनेटली अच्छा है, करंट लेवल पे भी न्यूज भी पॉजिटिव है, चांसेस से जा सकता है, लेकिन स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए जरूर देखिएगा। अभी काफी मरा पड़ा स्टॉक है और वैसे भी लॉन्ग टर्म में मतलब इतने अच्छे रिटर्न तो देता नहीं है। अगर स्टिल आप मार्केट में जाना चाहते हैं तो टीसीएस को देख सकते हैं लार्ज कैप स्टॉक्स में, ठीक है। बाकी देखो विप्रो मुझे अभी करंट लेवल पे अच्छा दिखाई दे रहा है एंड एलटीटीएस का स्टॉक, ठीक है, तो वो आप स्टॉक देख सकते हैं एंड तनला का स्टॉक डेफिनेटली। ओके, अब देखो अगले एक न्यूज है श्री श्याम मेटालिक्स। अब देखो ये एक्सपांशन कर रहा है, ठीक है, अच्छी बात है, साढ़े चार सौ करोड़ एक्सपांशन में डाल रहा है। मैं हमेशा आपको एक वर्ड सिखाया है कि जब भी कोई कंपनी एक्सपांशन करती है वो स्टॉक में बड़े प्लेयर्स कभी ना कभी बहुत जल्द एंटर कर लेते हैं, ठीक है। तो आप श्याम मेटालिक्स को जरूर रडार पे रखिएगा। स्टॉक एक टाइम पे 400 पे था, उसके बाद 280 एंड then 700 तक टेस्ट किया है। ये स्टॉक अभी एक अच्छा बॉटम बना रहा है। शॉर्ट टर्म का व्यू इसको अवॉइड कीजिएगा अगर किसी का शॉर्ट टर्म का व्यू है, लेकिन अगर mid term to long term है तो भाई बंदा मुझे लगता है सीरियस नोट में यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम कर सकते हैं, ठीक है। और हाँ, हमेशा ट्राई करो तो स्टॉक में दो इंस्टॉलमेंट में ट्राई करो और सेकंड इंस्टॉलमेंट हमेशा mid cap and small cap में 45% के गैप में होनी चाहिए। क्या 45% का गैप मिनिमम, अगर मान लो यहाँ से 45% गिरे तो वहां पे आपको एक डीप का एवरेज का सोचना चाहिए। आई बात समझ में? तो श्याम मेटालिक्स के लिए न्यूज पॉजिटिव है, शॉर्ट टर्म में मत देखिएगा, अभी mid term to long term अच्छी मोमेंटम मुझे लगता है कर सकता है। ओके, अब देखो ध्यान से सुनेगा, अब ये LATEST NEWS आई है कि यहाँ पे सीएम केजरीवाल ईडी के जरिए अरेस्ट होते हुए दिखाई दिए और ये जो लिकर का केस था वो यहाँ पे कोर्ट में चलता हुआ दिखाई दिया, इसकी वजह से यहाँ पे I think जहां तक मेरा मेरा नॉलेज है वहां अरेस्ट होते हुए दिखाई दिए। देखो एक एक बात जरूर बताना चाहूंगा, मैं कोई पॉलिटिकल पार्टी के साथ बायस नहीं हूं, ठीक है ना। मुझे आ, जो आम आदमी पार्टी है वो पसंद है, ना मुझे यहाँ पे कांग्रेस पसंद है, ना भाजपा, मतलब एज अ मैं बायस नहीं हूँ, ठीक है। मैं सिर्फ चाहता हूं कि इंडिया का ग्रो हो, लेकिन मैं इतना जरूर देख रहा हूं मार्केट में कि कुछ पॉलिटिकल पार्टी बायस हो रही है, ठीक है। जितने भी ओपोजिशन होते हैं, जितने भी ओपोजिशन पार्टी होते हैं, उसको सभी को कुछ ना कुछ यहाँ पे मतलब नेगेटिव करवा देते हैं कि भाई वो जेल में चले जाए वगैरह वगैरह, ठीक है। और खुद की पॉलिटिकल पार्टी में क्या स्कैम नहीं होते? तो क्या हो सकते हैं। अभी इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कैम आप यहाँ पे डेफिनेटली अपने ट्विटर पे देखा होगा, ट्विटर पे ट्रेंड करा था, I am sure याद होगा ना, ट्विटर पे ट्रेंड करा था इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कैम, ठीक है। अब इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कैम में यहाँ पे एक नाम वापस आया है रिलायंस का। पहले हम लोगों ने देखा था कि रिलायंस अदानी का नाम था नहीं, ठीक है। अब माना जा रहा है कि यहाँ पे जो क्विक सप्लाई करके कंपनी है, ठीक है, उन्होंने फंड्स दिया था 395 करोड़ टू बीजेपी एंड 25 करोड़ टू शिवसेना, ठीक है। और ये कनेक्शंस आता हुआ दिखाई दिया है रिलायंस ग्रुप के साथ। कौन सी कंपनी का नाम है? क्विक सप्लाई, ठीक है। अब देखो पॉलिटिकल पार्टी को फंड्स देना कोई इश्यूज नहीं होता, ठीक है, कोई इश्यूज नहीं होता, लेकिन उसके बाद जो कनेक्शंस बनते हैं, जो रिलेशंस बनते हैं पॉलिटिकल पार्टी कि भाई आप मुझे फंड्स दो, मैं आपको प्रोजेक्ट दूंगा वगैरह वगैरह, वो थोड़ा स्कैम हो जाता है, ठीक है। अब मार्केट में आप हम, देखो हमसे ज्यादा तो आप लोग जानते हैं, बहुत सारे व्यूअर्स होते हैं, ठीक है, जो पॉलिटिकल पार्टी के साथ कनेक्टेड होते हैं या मतलब उनका नॉलेज होता है अच्छा पॉलिटिक्स में, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत आपको भी रडार पे रखना चाहिए, कुछ चीजें नेगेटिव है मार्केट में, ठीक है। लेकिन शॉर्ट एंड सिंपल में अगर पूछने सर ये न्यूज और ये न्यूज क्या कनेक्टेड है, अभी के लिए नहीं है, लेकिन हाँ एक ध्यान से सुनना मैं बोलने वाला हूं, अब ये सुनागा। अगर पूछे सर मान लो इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कैम में कुछ नेगेटिव आता है, ध्यान से सुनेगा, तो क्या शेयर मार्केट में इंपैक्ट पड़ेगा? मैं बोलूंगा यस, इंपैक्ट जरूर पड़ेगा। हालांकि अभी के लिए कोई स्कैम निकला नहीं है यहां से इलेक्ट्रल बॉन्ड के अंदर, लेकिन अगर कुछ निकलता है तो वो शेयर मार्केट को जरूर इंपैक्ट कर सकता है। तो ये बात याद रखिएगा जरूर। और देखो कुछ ना कुछ डायरेक्टली इनडायरेक्टली आ जाता है, जैसे कि लास्ट टाइम सेबी ने आ, बोला था कि भाई mid cap and small cap over valued है, ठीक है, मार्केट गिर गया, mid cap and small cap गिर गए। अब यहां पे मान लो कोई बॉन्ड स्कैम आ जाता है तो वापस मार्केट गिरेंगे, ठीक है। अब गिरने के बाद ऊपर तो जरूर आएंगे, लेकिन पॉइंट क्या है कि वो गिरेंगे। तो जिनका शॉर्ट टर्म का व्यू है थोड़ा केयरफुल है ना, अगर कुछ यहां से निकल के आया इलेक्शन से पहले तो थोड़ा मार्केट में सेंटिमेंट नेगेटिव क्रिएट कर सकता है। और वैसे आप भी जानते हैं कोई दूध के धुले है नहीं, ठीक है, चलिए तो होप आज की न्यूज आपको समझ में आ गई। फटाफट बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेरीज की, ठीक है। तो देखो ई मुद्रा मुझे पसंद आ रहा है, मैंने अभी मोमेंटम चेक की, काफी सॉलिड है। अ, बड़े प्लेयर्स मुझे लगता है शायद ई मुद्रा के अंदर, लेकिन थोड़ा वॉलेटाइल स्टॉक है, रिस्की स्टॉक है, तो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है। त्रिवेणी टर्बाइन ये भी 52 हाई के आसपास गया है वॉलेटाइल होने के बाद, ये भी मुझे पसंद आ रहा है अभी के लिए। तो अब देखो मैं सीक्वेंस के हिसाब से लूंगा। आइनॉक्स विंड करके यहाँ पे एक स्टॉक की क्वेरी थी, एक सर ने पूछा था सर मैंने लिया है, आपने बोला था कि हजार तक जाएगा एक महीने में। देखो एक, एक सिंपल मैं वर्ड बताना चाहूंगा, मैं कभी भी एक महीने का एग्जैक्ट टारगेट बोलता ही नहीं हूं, फर्स्ट पॉइंट, ठीक है। मेरे अगर मैं कुछ बोलता हूं तो मेरा व्यू तीन से चार महीने मिनिमम होता है, three to four months minimum होता है, ठीक है। मुझे लगता है कि अभी थ्री टू फोर मंथ्स के लिए जा सकता है, हालांकि रिस्की है। और जब मैंने ये स्टॉक कवर किया था तब वो रिस्क है तो इसके कैटेगरी में कवर किया था, ठीक है। मुझे ज्यादा पसंद आ रहा था क्योंकि मुझे बड़े प्लेयर्स दिखाई दे रहे थे, ठीक है। अब जैसे ही मिड कैप की न्यूज आ गई स्टॉक में गिरावट आ गई, ओके। हमेशा याद रखिएगा अगर शॉर्ट टर्म का व्यू है, रिस्की स्टॉक है, तो बल्क में आप, आप अपनी स्टडी भी कर सकते हैं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी सलाह ले सकते हैं, उसके बाद एक सपोर्ट भी रख सकते हैं ताकि वो टूटे तो आप एटलीस्ट स्टॉक में से एग्जिट करने का सोच, आ, सोच सकते हैं, ठीक है। अब पॉइंट आ जाता है कि अभी करे क्या, मान लो किसी के पास है तो करे क्या। तो ये जो स्विंग है वो आपका फाइनल सपोर्ट होना चाहिए। अगर ये टूटा तो इसको टाटा बाय बाय करना है, ठीक है, क्योंकि देखो कभी भी स्टॉक कोई ना कोई टूटेगा तो जरूर, ठीक है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी किसी की होती ही नहीं, ओके। अभी स्टॉक में क्या नेगेटिविटी आ चुकी है तो मैं बोलूंगा अभी कुछ नेगेटिविटी आती हुई नहीं दिखाई दी है, ठीक है। एक नेगेटिव न्यूज आई थी जिसकी वजह से स्टॉक गिरा था, अभी उनको कुछ ऑर्डर्स नहीं मिले थे, ऑर्डर रिजेक्ट हो चुके थे इसकी वजह से। अब यहां से अगर स्टॉक कंटिन्यू मोमेंटम करना स्टार्ट करते हैं तो पॉजिटिव होगा। तो आप ये समझो कि स्टॉक जब तक 525 530 के ऊपर ना जाए तब तक ये स्टॉक थोड़ा वीक है, ठीक है। हालांकि प्योर वीक नहीं है, थोड़ा वीक है, लेकिन यहां पे एक बेस क्रिएट करा है जो अच्छी बात है। अब यहां से एक मोमेंटम स्टार्ट कर सकता है। तो ये जो फाइनल लो है वो आपका फाइनल सपोर्ट होना चाहिए। अगर ये टूटा तो स्टॉक यहां से गिर सकता है, ठीक है। अब वापस बात करना चाहूंगा कि मान लो यहाँ पे मैंने आप, वो आपको स्टॉक बताया था, कौन सा स्टॉक, आइनॉक्स विंड वाला, ठीक है। मैंने तो आपको ये दूसरा वीक बताया था, ठीक है, वारी टेक्नो, वारी रिन्यूएबल्स का स्टॉक, ये तो मैंने आपको 2400 से बताया था। आज ये स्टॉक कहां पे है, बोनस या स्प्लिट के बाद, ठीक है, ये स्टॉक गया था अराउंड छह सात हजार के ऊपर, कितना, छह सात हजार के ऊपर, और आज भी लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड करा है, ठीक है। ये बोनस स्प्लिट के बाद की बात है। तो अभी अगर आप देखोगे मैंने स्टॉक बताया था अप्रोक्सीमेटली अगर स्प्लिट बोनस से पहले कंसीडर करने जाए तो 500 पे, ठीक है, तो 3 गुना हो चुका है, सोचो 3 गुना, ठीक है। तो कुछ स्टॉक्स होते हैं जो यहाँ पे थोड़े फॉल करते हैं, लेकिन कुछ स्टॉक्स होते हैं जो वन बाय वन अच्छी मोमेंटम करते हैं।
ओके, प्रोटीन करके क्वेरी आती हुई दिखाई दी सर की। देखो टाटा मोटर्स में कोई फेक रैली तो मुझे नहीं दिखाई दी, जो रैली वो पॉजिटिव रैली थी, लेकिन फेक गिरावट मैं अभी कह नहीं सकता। जनरली प्रॉफिट बुकिंग आती है, जैसे कि मैं बोलता हूँ हज़ार का लेवल एक प्रॉफिट बुकिंग वाला लेवल होता है, ठीक है, तो वहां पे एक प्रॉफिट बुकिंग आती है। उसके अलावा यहाँ पे एक सर ने बोला था प्रोटीन ई टेक्नोलॉजीज का स्टॉक। देखो मैंने ये स्टॉक भी स्टडी किया है, मुझे ये स्टॉक पसंद नहीं आ रहा, स्टॉक में क्लियर कट ब्रेकडाउन है और स्टॉक इतना अच्छा खासा है भी नहीं, ठीक है, तो वॉलेटाइल स्टॉक है, हालांकि सस्ता स्टॉक है, वॉलेटाइल स्टॉक है, तो मैं आपको बोलूंगा कि अगर आपको ट्राई करना है तो दूसरा कोई IT stock देखिएगा, इससे बेटर मार्केट में बहुत है। लेकिन अगर पूछे लॉन्ग टर्म के लिए कैसा है तो ये लॉन्ग टर्म के लिए वैसे अच्छा है, लेकिन देखो टीसीएस भी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, लेकिन रिटर्न देना चाहिए ना, ठीक है, रिटर्न मिले तो अच्छा हो जाता है ना, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे स्टॉक्स है, ठीक है, लेकिन रिटर्न कम देंगे तो उसका मीनिंग क्या है, तो मैं इसको अच्छे स्टॉक की कैटेगरी में डालूंगा, लेकिन अब रिटर्न नहीं देने वाले, ठीक है, ऐसा स्टॉक है, तो इसको अवॉइड कर सकते हैं अगर करना है तो। जेपी पावर की कुछ क्वेरीज आ रही थी, sir please explain JP power. Okay, JP power, अब देखो जेपी पावर में गिरावट का सिलसिला खत्म हो चुका है, अब यहां पे बेस क्रिएट करेगा, टाइम स्पेंड करेगा और ऊपर जा सकता है। जैसे कि para cable, I am sure आपको लोगों को याद होगा, ठीक है, उसमें भी मुझे बहुत गालियां पड़ी थी जब पैरा केबल मैंने आपको बताया था पेनी स्टॉक में, क्योंकि बीस रुपए का स्टॉक दस रुपए हो चुका था, लेकिन दस से सौ गया तो किसी का कमेंट नहीं आया यहाँ पे, नहीं कोई भी कमेंट नहीं आया, ना ही पर्सनल कमेंट आया, कुछ भी नहीं, ठीक है। तो ये होता है, देखो एक बात ध्यान में रखिएगा, जब भी स्टॉक बीई सेगमेंट में आता है ना तब प्रॉब्लम आती ही है। ये जेपी पावर भी सडनली बीई सेगमेंट में आ गया, तो हमेशा इन्वेस्टर्स को बी सेगमेंट जब भी कोई स्टॉक में लगे, ठीक है, कि ट्रेड टू ट्रेड सेगमेंट, तो केयरफुल रहना जरूर पड़ेगा आप लोगों को, क्लियर। अभी के लिए स्टॉक में गिरावट ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है और I think so B segment हटा है कि नहीं, अभी भी है, ठीक है, तो ये कुछ तीन चार महीने हट रहेगा, उसके बाद शायद हट सकता है, तो उसमें टाइम लेगा अभी स्टॉक ऊपर जाने के लिए, ठीक है। तो अभी ज्यादा पैनिक करने की जरूरत नहीं है, स्टॉक रेंज में रहेगा, मे बी शायद इलेक्शन बाद भी रेंज में रहे, लेकिन अभी के लिए अवॉइड अवॉइड कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए। बजाज फाइनेंस की बात करनी चाहिए, बजाज फाइनेंस अगर क्या ले सकते हैं कि नहीं, ऐसा कुछ क्वेरी थी। देखो बजाज फाइनेंस मुझे करंट लेवल पे बहुत अच्छा लग रहा है, अगर आपको देखना है तो जरूर देख सकते हैं, एडवाइजर की सलाह ले सकते हैं अपने, लेकिन मुझे सपोर्ट बहुत अच्छा दिखाई देता है। यहां से बजाज फाइनेंस का स्टॉक मुझे एक अप ट्रेंड में जाता हुआ दिखाई दे सकता है, तो ये एक अच्छा सपोर्ट है, इसको जरूर देखेगा। बजाज फाइनेंस यहां से एक मोमेंटम मुझे लगता है अच्छी खासी कर सकता है और अच्छे रिटर्न देखे जा सकते हैं, तो इसको रडार पे रख सकते हैं। And last not the least query, Mukka proteins, ठीक है, सी मुक्का प्रोटीन्स की बात करने जाए देखो मुक्का प्रोटीन्स तो मुझे तो पसंद आ रहा था, लेकिन मेरा व्यू चार साल का है, तीन से चार साल का, जो मुझे लगता है कि ट्रिपल डिजिट में जाएगा। अब ऐसा मत सोचिएगा चार महीने का है, नहीं, चार साल का है। और कंपनी फंडामेंटली अच्छा है, लेकिन स्टॉक का शॉर्ट टर्म का व्यू बात करने जाए तो सपोर्ट बन चुका है स्टॉक का, ठीक है, शॉर्ट टर्म का सपोर्ट बन चुका है। अब मुझे नहीं लगता कि पैंतीस के तैंतीस के नीचे जाएगा, थर्टी थ्री के नीचे जाएगा। हाँ, अब टाइम स्पेंड करके वापस ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ आपको दिखाई दे सकता है और पाँच छह महीने मुझे लगता है कि शायद लेगा, कहना मुश्किल है, लेकिन पाँच छह महीने ले सकता है अपने लाइफ हाई को क्रॉस करने के लिए, जो लिस्टिंग का हाई है उसको क्रॉस करने के लिए, ठीक है। बाकी बंदे में अभी सपोर्ट आ चुका है, वो आप ध्यान में रख सकते हैं। तो होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में आएगा, कोई डाउट रहता है कमेंट जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा, और अगर हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन करके जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। Angel, Upstox, Paytm money, IIFL securities, कोई भी एक में Demat अकाउंट ओपन करके जरूर कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं। और देखो काफी वीडियोस इंपॉर्टेंट बनाते रहते हैं, इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते रहते हैं, जरूर देखिएगा। एंड सी सीरियस नोट पे पैनिक मत कीजिएगा। अगर कोई भी स्टॉक में आप फंसे हो, ध्यान से सुनेगा, ये इंपॉर्टेंट है। मान लो कोई भी स्टॉक में फंसे हो, भले कचरे से कचरा स्टॉक हो, स्टॉक को एवरी लेवल पे एवरेज मत करो। क्या मान लो फंस गए कि भाई सर मैं फंस गया, ठीक है, मेरे को अभी करना क्या है वो बता दो, तो कोई भी स्टॉक में फंसे ना तो स्टॉक में मिनिमम 45% का डीप होना एवरेज कर देना, ठीक है। मान लो सर बहुत खराब स्टॉक है और 45% नीचे चला गया, वापस एवरेज कर देना, ठीक है। स्टॉक आपका प्राइस बहुत जल्द अपने प्राइस, बाइंग प्राइस पे आ जाएगा, ठीक है। ऐसा एक स्टॉक अभी था, कौन सा स्टॉक था मैं नाम मुझे याद नहीं है, लेकिन वो काफी अच्छा स्टॉक अभी गिरावट आती हुई दिखाई दी, ठीक है। स्टॉक वन वे जाता हुआ दिखाई दिया, लेकिन नीचे के लेवल से सपोर्ट बहुत जल्दी ले लिया और स्टॉक आज नीचे के लेवल से 20% ऊपर जा चुका है, ठीक है। कौन सा कुछ अभी रिसेंटली हम लोगों ने देखा था, काफी वॉलेटाइल स्टॉक था, 52 एक हाई से 52 एक लो पे चला गया। मुझे ऐसा हो तो कमेंट में मेंशन जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो ऐसा होता रहता है, लेकिन आप सही लेवल पे एवरेज करोगे तो आपको कोई इश्यूज नहीं होंगे। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।